हाईलो फ्रेंज किरन किरेटिव क्राप में आपका बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंज आज मैं आपको कैरी बेग से नए डिजाइन का डॉर्मेट बनाने सिखाऊंगी फ्रेंज आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले चलिए कैरी बेग से डॉर्मेट बनाने शुरू करते हैं फ्रेंज डॉर्मेट बनाने के लिए दखिए दो कलर का कैरी बेग ली हूँ यहां पर दखिए एक बेंगर ली हूँ देखिए इसको इस तरह रखकर देखिए मार्क लगा देना है देखिए दोनों पीश में इसी तरह मार्क लगा देना है और इसको राउंड सेप में कटिंग कर लेना है फ्रेंज देखिए दोनों कलर के कारी बेक से round shape में pieces cutting कर ले हूँ friends dormate के base के लिए मैं यहाँ पर पुराना paint के कपड़ाई यूज़ कर रहे हूँ आप यहाँ पर कोई से भी पुराना कपड़ाई यूज़ कर सकते हैं देखिए इसका लंबाई है साथे चौदा इंच देखिए चौडाई है इस तरह से दोनु कोईर पर देखिए इंची टेप से इस तरह रख कर और यहाँ से इस तरह मार्क लगा देना है देखिए और इधर से भी दोनु कोईर से लेकर इस तरह मार्क लगा देना है इसके बाद friends यह जो, पीसस कुटिंग करी हों, देखिए, फ़र्स्ट पार्ड में, देखिए, यह, जो, मारक लगा हैं, यहाँ रखकर, पीसस को, एक सिलाई लगा देना है Gabriel इसके बाद, फ्रेंस देखिए इस तरह, रखकर, इस पर भी सिलाई लगा देना है देखिए इसी तरह पीश रहकर सिलाई लगा देना है, बाकी पीशिस को इधर रहकर सिलाई लगा देना है देखिए फ्रेंज शारे पीशिस को सिलाई लगा कर कम्प्लिट कर ली हूँ देखिए इसके बाद अपोजिट वला पाट में देखिए रेड पीश एहां से इस तरह रग कर देखिए ए मार्क लगाए हूँ एहां से इस तरह रग कर इसको भी शिलाई लगा देना है बाकी पीशेश को इधर शिलाई कर लेना है देखिए फ्रेंज रेड पीशेश यह रग कर शिलाई लगा दे हूँ देखिए दोनों साइड शिलाई लगा दे हूँ देखिए वाइड पीशेश यह कटिंग करे हूँ देखिए इसको यहां इस तरह रग कर इस पर शिलाई लगाना है देखिए इस तरह से रखकर यहां सिलाई लगा देना है देखिए बागे पीसेस को इसी तरह रखकर सिलाई लगा देना है इसी तरह सिलाई करके कम्प्लीट कर लेना है देखिए इस साइड वाइट पीसेस यह सिलाई कर ले हूँ देखिए इसके ओपोजिट साइड इसी तरह पाइटन को रखकर सिलाई लगा देना है देखिए इस तरह से रखकर सिलाई लगा देना है बागे पीसेस को इधर रखकर सिलाई लगा देना है देखिए फ्रेंज सभी पीसे सरह कर सिलाइक करती हूं देखिए इस तरह से डोर्मेट बनकर कंप्लीट हो गया है मेरा डोर्मेट पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिए और कमेंट भी करके बताईएगा तो मेरा वीडियो देखिने के लिए धन्वाद है